मोवी स्टार्ट होती है एक चोटी बची लोसेंडा को दिखाते हुए लोसेंडा इस वक्त स्कूल में थी और ये ब्रेक टाइंग था लेकिन वो बागी बच्चों कितरा खेल नहीं रही थी बलके एक जगा पर ऐसी खड़ी हुई थी जैसे वो किसी से डर रही हो लोसेंडा को कॉंटिनियूसली कुछ अजीब आवास सुनाई दे रही थी जैसे कोई उसे कुछ बताना चाह रहा था इसी दुरान ब्रेक ओवर हो जाती है और टीचर सब बच्चों को ग्राउंट से अंदर शलने का कहती है लेकिन लोसेंडा उनकी भी आवास नहीं सुन पाती और टीचर अब उसके पास आकर उसे क्लास में लेकर जाती है अब क्लास में टीचर सब बच्चों को बताती है कि कल स्कूल का ओफिशल ओपनिंग दे है उस सब बच्चों को बताती है कि स्कूल के ओपनिंग देपर एक competition होगा और इस competition में students ऐसी चीज़े draw करेंगे जो उनको लगता है कि ये future में possible हो सकती है सब बच्चे इस competition को लेकर बहुत जादा excited थे और वो कुछ न कुछ draw करने लग जाते हैं सिभाए Lucinda के Lucinda अपने paper पर कुछ numbers लिख रही थी उसने numbers लिख लिखकर अपना paper फूल कर दिया था और इससे पहले कि Lucinda last numbers लिखती उनका task time expire हो जाता है और Lucinda की teacher उससे उसका paper ले ले लेती है टीचर उन सब बच्चों के drawing एक time capsule में डाल देती है और उनको बताया जाता है कि ये capsule अब 50 साल पात खोला जाएगा अब school opening day पर उस time capsule को बोरिट कर दिया जाता है यह नहीं जमीन में दबा दिया जाता है और यहां Lucinda की teacher Lucinda को देखती है कि Lucinda एक second में गाइब हो जाती है लिकिन वो को जादा डेरी हुई थी और उसकी finger से blood भी आ रहा था और अब डूर की तरफ देखने पर होने पता चलता है कि Lucinda ने डूर पर कुछ numbers लिखे हैं यह वही numbers थे जो उसे अपने 8th grade whispering में सुनाई दे रहे थे जो के अपनी wife के मारने के पार depression में चला गया है यहां उस scientist का एक बेटा भी दिखाया जाता है जिसका नाम Caleb है और वो बच्छा भी अपनी mom के चले जाने के बाद बहुत से चीजों को सफर कर रहा था next day Caleb के स्कूल की 50th anniversary थी और Lexi के according अब उने 50 सार पहले जमीन के नीचे दुबाया हुआ ताइम के अपसोल पाहे निकालना था और इस काम के लिए स्कूल के प्रिंसिपल मिस्टेलर को बलाती है जो के Lucinda की टीचर थी सब बचों को उस ताइम के अपसोल में से letters दे दिये जाती है जिसमें Caleb को भी letter मिलता है लेकिन Caleb के पास तो letter था उसमें सारे बचों की तरह drawings नहीं थी बलकि उसके letter में तो numbers थे क्यूंकि उसके पास Lucinda का letter था और Caleb के वो numbers पढ़ते ही उसके भी earth gate वैसे ही whispering स्टार्ट हो जाती है जैसी Lucinda को सनाई देती थी उसे लगता है कि ये आवाज स्कूल पर काफी दूर से आ रही है और जब वो दुबारा उन आवाजों पर गोर करता है तो वो आवाजे आना बंद हो जाती है गर आने पर अब वो scientist John और उसका बेटा Caleb दोनों एक दूसर से बाते कर रहे होते हैं कि तब ही उस scientist को Lucinda का letter नजर आता है वो उस letter को देखकर हेरान हुआ था और उसे लग रहा था कि जरूर इन numbers का कोई न कोई मीनिंग है लेकिन फिर वो उस letter को ignore कर देता है कुछ दिर बाद John वलती से अपना glass उस letter पर लग देता है जिसकी वज़ा से paper पर कुछ number in circle हो जाते हैं वो जैसे ही उन numbers को investigate करता है तो उसे पता चलता है कि ये एक date है जिस दिन एक glass में बहुत से लोग मारे गए थे वो जैसे ही उस paper पर दुबारा नजर टालता है तो उस paper पर वो numbers पी लिखे हुए थे जितने लोग उस दिन मरे थे ये देखकर वो scientist शौक में था और अब वो बागी numbers को white board पर लिखकर investigate करना शुरू करता है और उसके investigate करने पर पता चलता है कि उस paper में जितने भी numbers थे वो फजूल numbers नहीं थे या तो वो dates थी या वो figures थी वो dates किसी disaster, earthquake या crashes को बता रही थी और उन dates के आगे कुछ numbers थे या वो figures थी कि कितने लोग इस disaster में मरे थे और जिस साल लुसेंडा ने ये paper लिखा था उस दिन से लेकर आज तक जितनी भी tragedies हुई थी वो उस page में मेंशन थी scientist अब dates को red color से circle करने लग जाता है और death की figures को blue color से लेकिन अभी भी कुछ numbers ऐसे थे जिने वो calculate नहीं कर पा रहा था next day अब John अपने एक click से मिलता है और उसे इस page के बारे में define करता है बताता है कि इस page में जितने भी number है या तो वो किसी disaster की dates है या वो उस disaster में मरने वाले लोगों की तदाद है John उसे ये भी बताता है कि ये सारे number उसी series में हैं जिस series में इस earth पर कोई ना कोई tragedy हुई और वो आप उससे बता रहा था कि इसमें कल की भी date mention हैं जिसमें 81 लोग मर जाएंगे लेकिन जॉन के कुलीक का इस बात पर belief करना बहुत जादा मुश्किल था और जॉन का कुलीक जॉन से कहता है कि ये numbers सिर्फ coincidence हो सकते हैं क्यूंकि इस paper में और भी बहुत से number है जिनका कोई meaning नहीं नज़र आ रहा था और अब वो जॉन को relax करने के लिए कहता है कि कोई तुमसे मसाग भी तो कर सकता है जॉन उस letter की सचाए जानने के लिए उस teacher के घर जाता है जो कि 50 साल पहले लुसेंडा की teacher थी और वो जॉन को confirm कर देती है कि ये letter बिलकुल original है और ये एक बच्ची लुसेंडा ने लिखा था और इसे के साथ वो जॉन को ये भी बताती है कि जिन दनों लुसेंडा ने ये letter लिखा था उन दनों उसके साथ अजीब और गरीब चीज़े भी हो रही थी अब बाहर आने पर जॉन देखता है कि उसका बेटा केलब किसी से बात कर रहा है और वो misterious आदमी केलब को एक stone देता है और उसे कुछ भी कहे बगयर वहां से चला जाता है इसके बाद next day हम देखते हैं कि जॉन केलब को school लेने के लिए road पर था लेकिन traffic jam होने की वज़ा से वो आके नहीं जा पा रहा था तभी अचानक उसकी नजर कार कर GPS पर पर परती है जहां पर कुछ figure से उसे paper पर लिखे हुए figure ज्याद आते हैं और investigate करने पर पता चलता है कि यहां पर एक plane crash हो गया है घर आने पर जॉन उस accident के बारे में search करता है जहां उसे पता चलता है कि अब 81 लोग मारे गए थे यनि उस paper की prediction बिल्कुल ठीक थी केलब के room में हम उसी mysterious आतमी को देखते हैं जिसने केलब को एक black stone दिया था वो केलब को window के बाहर future का एक scene दिखाता है जहां सब कुछ चल रहा है और लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं केलब उससे घर कर shout करता है और जॉन जल्दी से अपने बेटे की पास पहुचता है लेकिन तब तक वो आदमी room से चला गया था जॉन को वो आदमी window के बाहर नजर आता है वो जैसे ही उस आदमे को पकड़ने के लिए जाता है तो वो आदमी वहाँ से भी गाइब हो जाता है अब नेक्स डे जॉन किसी ना किसी दरहा लुसेंडा के बारे में इंफॉर्मेशन लेते हुए उसकी बेटी तक पहुचता है उस लड़की का नाम डियाना था और यहां जॉन उसे उसकी मदर ये ने लुसेंडा के लेटर के बारे में बताता है जिसके प्रेडिक्शन सच हो रही थी और वो साथ ही ये भी बताता है कि आज से तीन दिन बाद भी एक एक्सिडेंट होगा जिसमें 33 लोग मारे जाएंगे और अब जॉन उसे कह रहा था कि मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है उन सब लोगों को बचाने के लिए लेकिन यहां पर टियाना को उसकी बादे बिलकुल बगपास लग रही थी और इसलिए वो अपनी बेटी के साथ वहां से चली जाती है कर जाने पर जॉन टीवी में एक नियू सुनता है जिसमें वो नेक्स थे के टेर्रिस्ट अटेक के बारे में बता रहे थे जॉन उस पेपर्स के नबर्स को यूज करते हुए जीपीएस कोड बिनाता है पुलीस को इंफॉर्म करता है कि सब्वी स्टेशन पर कल एक हमला होने वाला है और फिर जॉन प्रीस वालो के साथ सब्वी स्टेशन तक जाता है और वहां उन्हें एक आदमी मिलता है और यहां इस ट्रेन एक्सेलेंट में भी बहुत से लोग मर गए थे जिससे ये प्रूफ हो गया था कि लुसेंडा की ये प्रेडिक्शन भी बिल्कुल ठीक है और अब यहां सर्वाइवल्स में जॉन भी था जहां पर लुसेंडा हमेशा उस वक्त जाया करती थी जब वह सबसे चुपना चाहती थी यहां पर वह लोग उस पेपर के लास्ट वर्ड्स को देखती हैं जहां पर दो मरतबा उल्टा ए-e लिखा हुआ था और उनको लगता था कि यह लुसेंडा के सर्ण नेम के वर्ड्स हैं और अब जैसे ही वो उस घर के अंदर जाकर इंविस्टिगेट करते हैं तो उनको पता चुलता है कि वो e-e everyone का सिंबल था यनी इस date को हर कोई मर जाएगा और साथ ही जॉन वहाँ पर बहुत से वो स्टोंज भी देखता है जो एक मिस्टिरियस आदमी केलब को भी देखर गया था अब यहाँ बाहर कार के अंदर केलब और उसके साथ डियाना की बेटी भी थी और यहाँ पर अब वही मिस्टिरियस लोग आते हैं वो कार का हॉर्ण बजाता है जिससे डियाना और जॉन को पता चल जाता है कि बाहर कुछ कड़बर है और वो लोग भी बाहर आ जाते हैं लेकिन उस ट्राइम तक वो मिस्टिरियस लोग यहाँ से चले गए थे जहां पर डियाना बहुत दुखी थी क्योंके उसे भी यकीन था कि लुसेंडा की प्रेडिक्शन्स बिल्कुर ठीक होती थी और अब उसकी प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग एक दिन बाद हर कोई मर जाएगा और यह उनकी एक साथ इस दुनिया में आखरी रात है ग़र आने पर वो देखता है कि केला भी वैसे ही लेटर्स लिख रहा था जिस तरह के लुसेंडा लिखा करती थी और यहां केLEY याद आता है कि टिछर ने बताया था कि लुसेंडा ने उस लेटर्स एक डोर पर भी लिके थे वो जल्दी से स्कूल जाता है और उस डूर को लेकर अपने घर आता है। लेकिन उसके घर आने से पहले टियाना अपनी बेटी और कैलब को लेकर पहां से चली जाती है। एक केव में छुपने के लिए ताकि संड डिजास्टर से वो लोग बच सकें। जान उस डूर से जो नंबर्स बढ़ता है उनको कल्कुलेट करने से उसे पता चलता है कि इस दुन्या में ऐसी भी जगा है जहां जाकर वो इस डिजास्टर से बच सकते हैं। लेकिन घर आने पर उसे डियाना के साथ कोई भी नहीं मलता और वो अब उनका पीछा करने के लिए जाता है। यहां हम डियाना को एक गैस्टेशन पर देखते हैं। और यहां नियूस में बताया जा रहा था कि इस दुन्या में एक बहुत बड़ी मुसीबत आने वाले है। और हर किसी को अंडर ग्राउंड शेल्टर की ज़रूरत है। जहां डियाना जॉन को कॉल करती है और उसे बताती है कि वो कहां है और जॉन उसे बताता है कि हमारे पास सिर्फ एक ही जगा है जहां जाकर हम इस से बच सकते हैं और वो लुसेंडा का वो घर है जहां पर वो हमेशा छुपने के लिए जाय करती थी वो भी फोन पर बात ही कर पर पर जोन को वो मिस्टिरियस आदमी नजर आता है और वो उसे शूट करने ही वाला था कि उसका बेटा केलब उसे रोक देता है और बताता है कि ये लोग हमें बचाने वाले हैं और अब यहां हम पर रिवील होता है कि ये वही लोग थे जो इन डिजास्टर्स के बारे में बता रहे थे जिनकी आवाजे पहले लूसेंडा सुनती थी और अब कभी कबार उनकी आवाजी केलब को भी आया करती थी और अब यहां पर आस्मान से कुछ स्पेश शिप आती हैं और अब वो मिस्टेरियस लोग एक ग्लोई बोडी में चेंज हो गए थे जो उन बचों को लेकर अपनी स्पेश शिप में चले जाते हैं और स्पेश शिप वहां से आसमान में उड़ जाती है और उसी टाइम जॉन वहां पर बहुत सी और स्पेश शिप भी देखता है पूरी दुनिया को तपा करना शुरू कर दिया था और ऐसे वो सारी दुनिया ख़तम हो गई थी यहां मोवी के एंड में हम देखते हैं कि वो स्पेश शिप उन बच्चों को मुखलिव जगा पर छोड़ती है जहां केलब और जॉन एक बहुत ही खुबसूरत जगा पर थे जैसे वो हैवन हो इसी के साथ ही मूवी तो एंड हो जाती है